हलो फ्रेंड्स मैं हूँ कपिल गंभीर आप देख रहे हैं कृधा प्रोडक्शन्स दोस्तों सुशान सिंग राशपूत के पिता के वकील विकास सिंग ने आज एक प्रेस कॉंफरेंस की इस प्रेस कॉंफरेंस में आकर उन्होंने डॉक्टर सुधीर गुपता पर कई संगीन आरोप लगाए हैं उन्होंने कहा सबसे पहले बात कही कि सीबे डिरेक्टर को आज मैंने एक चठी लिखकर बोला है कि एक नई फोरेंसिक तीम का गठन किया जाए जिसमें देश के बड़े फोरेंसिक एक्सपर्ट शामिल हो और एक निश्पक्ष जाच की जाए सुषान सिंग राजपूत को लेकर दूसरी बड़ी बात उन्होंने कही कि डॉक्टर सुधीर गुपता ने आखिर क्यों सेलेक्टिव मीडिया चैनल को ही सुषान सिंग राजपूत की रिपोर्ट लीग की तीसरी बड़ी बात उन्होंने कही कि डॉक्टर सुधीर गुपता ने मुझे कुछ वक्त पहले कहा था कि ये death by strangulation है सुशान्त ने आत्म हत्या नहीं की ये बात उन्होंने तस्वीरें देखकर कह दी थी और उन्होंने कहा था कि ये 200% जी हाँ 200% death by strangulation है तो अब वो इस बात से क्यों पलट रहे हैं वो क्यों कहते हैं कि ये suicide है हत्या नहीं अगली बात उन्होंने कही कि अगर वो कहते हैं कि सुशान सिंग राजपूत की लटक कर मौत हुई है या उन्होंने फांसी लगाई है तो उन्होंने का ये भी हो सकता है कि सुशान सिंग राजपूत को पहले बेहोश किया गया हो उसके बाद उन्हें फंडे पर लटका दिया पॉस्ट मॉटम में डेथ आफ टाइम मेंशन नहीं है पॉस्ट मॉटम की जो रिपोर्ट थी जिन्हों ने बनाई जिन डॉक्टर ने बनाई उनमें पांच डॉक्टर थे जिनमें सिर्फ एक फोरेंसिक एक्सपर्ट था और ऐसे में CBI को खुद संग्या लेना चाहिए और सुधीर गुपता की भी जाच करनी चाहिए कि आखिर वो अपने बयान बार-बार क्यों पलट रहे हैं। उन्होंने कहा CBI को देखना चाहिए कि इन्होंने रिपोर्ट किस आधार पर मनाई CBI को इनकी जाच अच्छे से करनी चाहिए तो ये गंभीर आरोप लगाए सुशान सिंग राशपूत के पिता के वकील विकास सिंग ने।